नमस्कार, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का हमारा विषय है स्वप्न शास्त्र के ऊपर में और हम लोग बात करने वाले हैं, अगर सपने में आपको बहुत सारी छिपकलियां दिखाई देती है तो इस घटना के द्वारा आपको क्या संकेत मिल रहा है। सपने में अगर छिपकली के झुंड को आप देखते हैं तो ये सपना आपके लिए अच्छा होगा या फिर बुरा होगा। इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में आखिर क्या परिवर्तन होगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। लेकिन सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है, Yt Mishra को सब्सक्राइब कर देना है और उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आप जानते होंगे कि आप जब भी कोई सपना देखते हैं तो उस सपने के द्वारा आपको कोई ना कोई संकेत दिया जाता है। कभी-कभी सपना आपके लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया होता है और कभी-कभी स्वप्न आपके लिए बहुत ज़्यादा बुरा हो जाता है। तो आज का जो आपका सपना है वो आपके लिए अच्छा बिल्कुल भी नहीं है। ये सपना आपको संकेत दे रहा कि आपके जीवन में कुछ अशुभ होगा, कुछ बुरा होगा और उसके बाद आपको परेशानी का सामना कहीं ना कहीं अवश्य करना होगा। ये सपना आपको संकेत दे रहा कि अगर आप तनाव में हैं, मानसिक रूप से अगर आप अशांत हैं, मानसिक परेशानी का सामना अगर आपको करना पड़ रहा है तो इस सपने के बाद वो परेशानियां और ज़्यादा बढ़ जाएंगी, तनाव बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, आप चिंताग्रस्त हो जाएंगे और मानसिक रूप से आप बीमार हो जाएंगे। तो इस घटना के बाद आपको मानसिक शांति की तलाश करनी होगी। तो सपना देखने के बाद आप कोई भी ऐसा काम ना करें जिस काम को करने के बाद आपके जीवन में समस्याएं शुरू हो जाए, परेशानियां शुरू हो जाए और मानसिक रूप से आप अस्वस्थ हो जाएं। जिस काम को करने से आपको खुशी मिले, प्रसन्नता मिले, तो इस सपने के बाद ऐसे काम को आपको अवश्य करना चाहिए। आप में से जो भी लोग दाम्पत्य जीवन में हैं या फिर प्रेम संबंध में हैं, तो इस सपने के बाद आपके दाम्पत्य जीवन में या फिर आपके प्रेम संबंध में कोई ना कोई समस्या आएगी, इसकी उम्मीद बहुत ज़्यादा बनी रहेगी। तो अपने जीवन साथी से या अपने पार्टनर से आप कोई भी ऐसा मिसबिहेव ना करें जो कि आपके संबंध के लिए अच्छा ना हो। इस सपने के बाद आपको अपने वाणी पर, अपने व्यवहार पर बहुत ज़्यादा काबू करना होगा, क्योंकि अगर आप ये नहीं कर पाते हैं तो ये फिर आपके संबंध को बहुत ज़्यादा खराब कर देगा। मित्रों, आप में से जो भी लोग कारोबारी हैं, जिनका खुद का कोई भी कारोबार है, तो इस सपने के बाद कारोबार के क्षेत्र में आप कोई भी महत्वपूर्ण फैसला बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि कामकाज के क्षेत्र में अगर आप कोई भी जोखिम लेते हैं, कोई भी रिस्क लेते हैं, तो कामकाज में आपको नुकसान हो सकता है, आपको हानि हो सकता है। तो आप कोई भी ऐसा काम ना करें जिस काम को करने के बाद कामकाज के क्षेत्र में आपको अफसोस करना पड़े, आपको हानि हो जाए और इस कारण से फिर आप मानसिक रूप से परेशान हो जाएंगे।
आप में से जो भी लोग कहीं भी नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो इस सपने के बाद नौकरी के क्षेत्र में जो आपके विरोधी होंगे, जो प्रतिद्वंदी होंगे, वो बहुत ज़्यादा सक्रिय हो जाएंगे और प्रतिद्वंदियों के द्वारा आपको परेशान करने का प्रयास किया जाएगा। आपके विरोधी चाहेंगे कि आपकी छवि खराब हो जाए, आपके बॉस आपसे नाराज़ हो जाएं, आपके सीनियर आपसे नाराज़ हो जाएं और फिर नौकरी के क्षेत्र में आपको परेशानी का सामना ऐसे हालात में करना पड़ सकता है। तो आपको जो भी काम दिया जाए, जो भी टास्क दिया जाए, उस काम को करने में आप लापरवाही बिल्कुल भी ना करें, अन्यथा परेशानी आपके लिए बहुत ज़्यादा आ जाएगी। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो इस सपने के बाद आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता बहुत ज़्यादा रहेगी, परंतु चिंता की बात नहीं है। सपने को देखने के बाद आप हनुमान जी की पूजा करें, बजरंग बली की पूजा करें, परेशानी दूर हो जाएगी और समय का साथ, भाग्य का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। तो मित्रों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।